आज मैं बनाने जारी हूँ पाडले जीबिस्किट से एक बहुत ही हिल्दी और टेस्टी ना स्ताया बच्चों को बहुत ही पसंद आता है आप इसे जरू ट्रै कीजिए इसको खाने के बाद बच्चे मार्केट के स्विस रॉल को बहुल जाएंगे अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आया हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल को जरूर प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें मेरी यह रेसीपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सक्षन में लिखकर जरूर बताईएगा लाइक कीजिए अपने फ्रेंड और रिलेटिव में से शेर कीजिए स्विस रॉल बनाने के लिए हमें चाहिए दो पैकेट पारलेजी बिस्किट तीन चम्मच अनसाल्टेड बटर तीन चम्मच पॉडर शुगर एक कप कोकोनट पॉडर आधा कप कंडेंस मिल्क दो हरी रैची का पॉडर आधा कप दोद हम एक जार लेंगे उसमें पारलेजी बिस्किट डारेंगे और इसका पॉडर बना देंगे बिस्किट को पीस लिया है अब एक बॉल में बिस्किट का पॉडर निकालेंगे मैंने इसे बहुत ही बारीक पीसा है इसमें एक भी टुकरा नहीं बचा है अगर आपको लगे कि बिस्किट में टुकरा बचा हुआ है तो आप इसे चान सकते हैं अब इसमें डालेंगे दो चमच पॉडर शुगर और दो चमच बटर अब इसे अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें थोरा सा दूब डालेंगे और इसे आटा जैसा सॉप्ट डो बना लेंगे इसका डो बनाने में मुझे चार चमच दूज लगा है अब दूसरे बॉल में इसकी स्टफिंग तयार कर लेते हैं इसके लिए हम डालेंगे कोकोनट पॉडर पॉडर शुगर इलाइची पॉडर बटर एक चमच और कंडेंस मिल्क और इसको अच्छे से मिला लेंगे अब एक एलमुनियम फैल लेंगे उस पर पारलेजी बिस्किट का जो हमने डो गना है था उसको फैलाएंगे जितना हो सके इसे हाथ से फैला लेंगे उसके बाद बेलन की सहता से इसे पतला कर लेंगे इसे बहुत पतला नहीं बेलना है अब इस फैर नारियल को स्परेट कर देंगे कोकोनट फैला लिया है अब इस फैर की सहता से इसे टाइटली फोल्ड कर देखिए बनाने में बहुत ही आसान है फोल्ड करते टाइम यह ध्यान देना है कि फैल अंदर में दबे नहीं इसे बहुत ही टाइटली फोल्ड करना है अब इसे इसी फैल में फोल्ड करके दो घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे इसे किनारे से भी बंद कर देंगे अब इसे फ्रीज में रख देंगे दो घंटे हो गये हैं इसे फ्रीज से निकाल लिया है जो देखिए अब इसे काट लेंगे यह सैट से देख लीजे कितना अच्छा आया है इसे काट लिया है अब इसकी फ्लेटिंग कर लेते हैं पारले जी बिस्किट से बनी या स्विस रॉल तयार है आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा लाइक कीजिए, शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल को जरूर प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाल पर आ जाए थैंक यू